आज हम 9th class के chapter 12 के Theorem 12.1.1 के ऊपर बात करेंगे। इससे पहले मैंने theorems के ऊपर एक वीडियो बनाई है, आप पहले उसे देख लें ताकि आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएं और आपको theorems और उसके सिंबल्स जो इसमें यूज़ होने हैं उसके बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। अब उसके बाद हम ये स्टार्ट करते हैं Theorem 12.1.1। इसकी स्टेटमेंट क्या है कि any point on the right bisector of a line segment is equidistant from its end points. अब यहाँ पे line segment का वर्ड आया। line segment क्या होती है, उस वीडियो में मैंने बताया हुआ है कि ये हमारे पास एक कंप्लीट line होती है और इस line के मिड से या कहीं से भी अगर आप कोई भी टुकड़ा, पैच हम कह सकते हैं, सेगमेंट हम कह सकते हैं, अगर आप उसको ले लेते हो तो हम कहते हैं कि ये हमारे पास एक line segment है। ये आपके पास एक कंप्लीट line होती है और ये आपके पास line segment होता है। ठीक है, इस स्टेटमेंट में वो कह रहा है कि आपने एक line segment लेनी है, उस line segment के ऊपर आपने राइट bisector करना है। bisector का मतलब होता है कि हाफ करना है, आपने उसका निस्फ कर देना है, नासिफ कर देना है। आप कहते हैं कि एनी point जो आपने उसके ऊपर राइट bisector किया होगा उसके ऊपर आपने कोई भी एक point लेना है। अब जो आप वो point लोगे वो equidistant होना चाहिए, बराबर फासले के होना चाहिए line segment के एंड point से। अगर हम इसकी डायग्राम बनाएं, यहाँ पे एक और चीज़ क्लियर कर दूं। फ़र्ज़ करें कि ये आपके पास एक line segment है। अब उसने कहा है कि आपने इसकी बाइसेक्शन करनी है, bisector कर देना है। आप ऐसे भी कर सकते हो, बाइसेक्ट ही तो करना है ना, इसका हाफ ही करना है, आप ऐसे भी कर सकते हो। लेकिन उसने यहाँ पे ये राइट का वर्ड यूज़ किया है, कहता है कि आपने राइट bisector करना है, मतलब कि आपने 90 के एंगल पे इस सेगमेंट के साथ बाइसेक्शन करना है। आप इस तरह से और इस तरह से नहीं कर सकते, आपने एक line segment लेना है और इस 90 के एंगल पर आपने उसको बाइसेक्ट करना है। ठीक है, अगर हम इसके डायग्राम बनाएं, सबसे पहले तो क्या है कि हमने एक line segment बनानी है। ये हमारे पास एक line segment होगी, हम इसे नेम दे देते हैं ए और बी का। उसके बाद कहते हैं कि आपने इसके ऊपर राइट bisector करनी है। अगर आपने इसके ऊपर राइट bisector करनी है कुछ इस तरह से। ये आपने इसके ऊपर राइट bisector कर दी, ठीक है। ये कंप्लीट line को, ये कंप्लीट line है, ये आपके पास एक line segment है। ये जो कंप्लीट line है आपने इसको नेम दे दिया एल का, आपने इसको नेम दे दिया एम का, ठीक हो गया। अब ये जिस point पे ये line इस, ला, इस line segment को जिस point पे इंटरसेक्ट कर रही है उसको आपने नाम दे दिया सी का, ठीक है। अब यहाँ पे आपने कोई एक point लेना है, यहाँ पे भी ले सकते हो, यहाँ पे भी आप के नीचे भी ले सकते हो, हम यहाँ पे ले लेते हैं। कहते हैं कि आपने यहाँ पे एक point लिया पी, आपने कोई भी एक point लिया। अब ये जो point आपने लिया ये equidistant होना चाहिए इस line segment के एंड point से। अब हम इसको डॉट से ज्वाइन कर देते हैं, कहते हैं कि ये equidistant होना चाहिए। ये चीज़ हमने प्रूव करवानी है कि क्या ये equidistant है इसके एंड point से, ठीक है। अब यहाँ पे राइट bisector की थी तो 90 का एंगल, और यहाँ पे हम टू, यहाँ सॉरी वन, इस यहाँ पे भी वन और यहाँ पे भी वन, वन स्मॉल लाइंस लगाएंगे। अब इन स्मॉल लाइंस का क्या मतलब होता है? इनका ये मतलब होता है कि इस डायग्राम का में जो एंगल है, यहाँ पे एंगल 90 का, कहते हैं कि इस डायग्राम में जो एंगल है और जो लेंथ है वो इस डायग्राम के एंगल और लेंथ के इक्वल है। जिस भी डायग्राम में अगर सिंगल line आ जाए और वो स्मॉल हो तो उसका ये मतलब होता है कि इन दोनों डायग्राम्स के जो एंगल और जो लेंथ है वो एक दूसरे के बिल्कुल सेम है, ठीक है। अब यहाँ पे हम गिवन, सबसे पहले हम गिवन लिखते हैं कि हमें क्या दिया गया है। अगर हम चेक करें कि हमें क्या क्या दिया गया है, हमने प्रूफ करवाना है, क्या चीज़ प्रूफ करानी है कि क्या ये दो लाइंस इक्वल हैं। क्योंकि हम theorems में हम कहते हैं कि हम math की लैंग्वेज में मैथमेटिकल ऑपरेशंस और आर्गूमेंट्स को यूज़ करके प्रूफ करवाते हैं कि क्या ये जिस, ठीक है। अब सबसे पहले तो हम देखेंगे कि हमें दिया क्या है, हमने दिया क्या गया है, हमने प्रूफ क्या करवाना है, हमने खुद से क्या काम करवाया, उसके बाद हम प्रूफ पे जाएंगे, फिर हम स्टेटमेंट्स और रीजंस के साथ काम करेंगे। सबसे पहले हमें गिवन क्या है, एक line segment दी गई है, राइट bisector उसके ऊपर और एक point, ये तीनों चीज़ें हमें क्या है, गिवन है। अगर हम इसको एक स्टेटमेंट की फॉर्म में लिखें, हम कहेंगे a line L M, L M हमारे पास एक कंप्लीट line है जिसकी वजह से यहाँ पे line का वर्ड यूज हुआ है। अगर ये line segment होती तो फिर यहाँ पे हम line segment का वर्ड यूज करते। कहते हैं कि a line L M intersect, intersect का मतलब कि मीट मिल जाती है या काट देती है the line segment को, the line segment segment A B. अब यहाँ पे ए बी आपके पास एक line segment था जिसकी वजह से यहाँ पे line segment का वर्ड यूज़ हुआ। ये एल एम आपके पास एक कंप्लीट line थी और यहाँ पे line का वर्ड यूज़ हुआ। कहते हैं कि the line segment A B को कहाँ पे काटती है? एट point सी के ऊपर, एट द point सी। किस तरह काटती है? कहते हैं सच दैट जब यहाँ पे इसने एल एम को, एल एम line ने ए बी को इंटरसेक्ट कर दिया सी पे, तो क्या हुआ कि ये जो ए सी है ये किसके इक्वल हो गया? बी सी के। और उसके अलावा ये जो एल एम है ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, परपेंडिकुलर ये इस तरह क्या होता है, यहाँ पे 90 का एंगल बन जाए और हम कहते हैं कि ये परपेंडिकुलर है। फिर हम कहेंगे कि जो एल एम ये परपेंडिकुलर हो जाएगा इस ए बी के, ठीक है। कहते हैं कि इस तरह काटा कि हमें दो आगे से स्टेटमेंट्स मिल गई। पहले क्या कि एल एम, एल एम एक कंप्लीट line थी जिसकी वजह से हमने ये बार यूज़ की। एल एम परपेंडिकुलर हो जाता है ए बी का। अब ए बी एक line segment था जिसकी वजह से हमने उसके ऊपर ये बार यूज़ की। फिर हमने कहा एंड ए सी कंगुरेंट हो जाता है, इसके ऊपर भी ये भी एक line segment है जिसकी वजह से हम line segment वाली बार यूज़ करेंगे बी सी के। अब कंगुरेंट का क्या मतलब होता है कि अगर ए सी बी सी के बिल्कुल इक्वल हो जाए, इसकी हर चीज़ इसके इक्वल है, तो हम फिर इस कंगुरेंट वाले साइन को यूज़ करते हैं। फिर यहाँ पे एक point, ये बातें हमने लिख ली, राइट bisector वाली line segment हमें दिया गया है और उससे हमें आगे क्या क्या मिला ये सब कुछ हमने गिवन में लिख लिया, ये हमें दिया गया है। गिवन में हमें एक point भी दिया गया है, point पी जो कि एल एम के ऊपर है। फिर हम लिखेंगे कि पी हमारे पास एक point है, P is a point on L M. L M के ऊपर हम ये साइन शो करेंगे। ये क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि ये कंप्लीट line को शो कर रहा है। ये चीज़ हमें गिवन थी, हमें दी गई हुई थी। अब हमने प्रूफ किस चीज़ को करवाना है? प्रूफ हमने करवाना है कि क्या ये जो point है ये इस line segment के एंड point से equidistant पे है। तो हम प्रूफ में क्या लिखेंगे? टू प्रूव, प्रूफ हमने करवाना है P A, P A line segment है एक, क्या ये कंगुरेंट है पी बी के पी बी के क्या ये कंग्रुएंट है, ये हमने प्रूफ करवाना है। अब कंस्ट्रक्शन में हम क्या करते हैं कि जो काम हमने खुद से किया हो हम कहते हैं कि वो कंस्ट्रक्शन होती है। खुद से क्या मतलब कि अगर कोई भी डायग्राम में डॉट से आपने काम किया है तो वो आपने खुद से किया होगा, तो वो आपकी कंस्ट्रक्शन में आएगा। अब यहाँ पे हमने खुद से क्या काम किया है, हमने खुद से क्या किया है कि पी को ए और बी के साथ ज्वाइन कर दिया है, तो ये हमारी कंस्ट्रक्शन है। यहाँ पे हम लिखेंगे join P to the points A and B. हमने क्या किया कि इसको ए और बी पॉइंट्स के साथ ज्वाइन कर दिया। Join P to the points A and B. A और बी पॉइंट्स के साथ हमने क्या किया, इस पी point को ज्वाइन कर दिया। ये हमारी कंस्ट्रक्शन होगी, ये काम हमने खुद से किया होगा। अब हम इसकी प्रूफ को और इसकी रीजंस को, स्टेटमेंट्स को देखते हैं। यहाँ पे हम लिख लेते हैं प्रूफ के हम प्रूफ करवाने लगे हैं। प्रूफ में हमने क्या करना है, अब हम प्रूफ, स्टेटमेंट्स और रीजंस को देखते हैं। ये हमारे पास दो ट्राइंगल्स आ जाती हैं। जब भी हमारे पास दो ट्राइंगल्स आ जाए तो हमने तीन चीज़ों को प्रूफ करना होता है। यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ एस ए एस पॉस्टुलेट को। इस Theorem में आपने एस ए एस पॉस्टुलेट को प्रूफ करवाना है। अगर ये प्रूव हो जाएगा तो आपका Theorem प्रूव हो गया। एस ए एस पॉस्टुलेट का क्या मतलब है, साइड, एंगल और साइड। साइड एंगल साइड का बताना है कि इस, इस डायग्राम की जो टू साइड्स हैं और इस डायग्राम की जो टू साइड्स हैं वो दोनों साइड्स आपस में इक्वल हैं और इसमें जो एंगल है और इसका जो एंगल है वो दोनों इक्वल है। अगर ये तीनों चीज़ें आपस में इक्वल है तो इसका मतलब है कि इस point का इस point से ये जो डिस्टेंस है ये भी इक्वल होगा और हमारा Theorem प्रूव हो जाएगा जो हम प्रूव करवाना चाहते हैं। सबसे पहले हम क्या कहते हैं, इन हमारे पास दो ट्राइंगल्स है ए सी पी और बी सी पी। सबसे पहले हम कहते हैं इन ट्राइंगल ए सी पी, हम इसको कंपेयर करवा रहे हैं दूसरी ट्राइंगल के साथ। इसका मतलब होता है करस्पॉन्डेंस दूसरी ट्राइंगल बी सी पी के साथ। सबसे पहले हमने वन साइड इसका देखते हैं, साइड क्या है ए सी, इसकी साइड क्या, यहाँ पे हमने लिख दिया कि ए सी और बी सी आपस में कंग्रुएंट हैं। वन साइड साइड के लिए हमने कहा कि ए सी कंगुरेंट है बी सी के, ठीक है। अब ये ए सी कंगुरेंट है बी सी के, ये बात हमने लिखी थी गिवन में, तो यहाँ पे हम रीजंस में क्या लिख देंगे, गिवन, कि हमें गिवन से पता है, ठीक है। अब यहाँ पे वन साइड तो होगी, नेक्स्ट एंगल के लिए, एंगल के लिए हमने क्या करना है, एक बात आपने याद रखनी है कि जहाँ पे एंगल होगा वो वाला वर्ड मिड में आना चाहिए। हम ऐसे नहीं कहेंगे पी ए सी, अगर यहाँ पे एंगल होता तो फिर इसको हम फिर लिख सकते थे पी ए सी, लेकिन अब हमारे पास एंगल क्या है, सी 90 पे है, तो एंगल किस point पे है, सी पे। हम कहेंगे एंगल ए सी पी कंगुरेंट है एंगल बी सी पी के। यहाँ पे हमारी नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या होगी, एंगल ए सी पी कंगुरेंट है एंगल बी सी पी को। ये शो करते हैं एंगल को। अब ये एंगल ए सी पी कंगुरेंट है, ये भी हमारा, हम यहाँ पे देखें तो कंगुरेंट का मतलब कि ये दोनों आपस में इक्वल है, तो इक्वल पे मतलब कि ये परपेंडिकुलर है, तो ये भी स्टेटमेंट हमें कहाँ थी, गिवन में, तो हम यहाँ भी लिख सकते हैं गिवन से हमें पता है कि ये जो हमारे पास पी सी है ये परपेंडिकुलर है ए बी के। यहाँ पे हमने क्या लिखा था, एल एम, एल एम हम शो कर रहे थे कंप्लीट line को, अब हम लिख रहे हैं पी सी। पी सी का मतलब भी एल एम, पी सी का हम ये कह सकते हैं कि इसका मतलब है कि ये ला-, line segment हो जाएगी एल एम की। हम यहाँ पे लिख रहे हैं कि पी सी परपेंडिकुलर है ए बी का, हमने लिखा पी सी परपेंडिकुलर है ए बी का, so that, so that each angle, ये एंगल की नोटेशन है, ईच एंगल एट सी, कि सी पे हर जो एंगल है वो किसके इक्वल है, 90 डिग्री के, क्योंकि वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। अब ये एंगल की बात भी होगी। नेक्स्ट साइड की बात के लिए, नेक्स्ट साइड हमारे पास ये है, ये पी सी इस ट्राई एंगल का और इस ट्राई एंगल का दोनों का कॉमन है, मुश्तरका है, तो हम लिख देंगे नेक्स्ट साइड के लिए पी सी कंगुरेंट है पी सी के, कि ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं, ये हमारे पास कॉमन है, कॉमन point है। अब ये तीनों साइड्स प्रूव, तीनों जो हमने चीज़ें प्रूव करनी थी, टू साइड्स और एक एंगल, ये पास्टुलेट प्रूव हो गया। पास्टुलेट प्रूव होने के लिए हम लास्ट पे कंप्लीट कह देंगे कि ये जो हमारे पास ट्राई एंगल ए सी पी, ये कंप्लीट की कंप्लीट कंगुरेंट है ट्राई एंगल बी सी पी के, और उस रीज़न पे हम लिख देंगे कि ये हमारे पास एस सी एस पास्टुलेट से प्रूफ है। हम कहेंगे triangle A C P कंग्रुएंट है ट्राइंगल बी सी पी के, और यहाँ से हम लिख देंगे कि ये हमारे पास एस ए एस पास्टुलेट है। सबसे पहले तो हमने क्या किया, एस ए एस पास्टुलेट को प्रूव करवाया। जब प्रूव हो गया तो फिर हमने कंप्लीट को लिख के कह दिया कि ये एस ए एस पास्टुलेट है। अब ये यहाँ पे ये कंप्लीट एक दूसरे के इक्वल है, तो इसका मतलब है कि ये जो पी ए ये भी कंग्रुएंट होगा इस पी बी के, तो हम लिख देंगे हेंस ये जो पी ए है ये भी कंग्रुएंट है पी बी के। यही चीज़ तो हमने प्रूव करवानी थी और ये अब हमारे पास प्रूव हो गई है। एक बात आपने याद रखनी है, जो आपने यहाँ पे प्रूफ पे लिखी होगी वही आपने theorems के लास्ट पे लिखनी है, ताकि जो चीज़ हमने प्रूव करवानी है वो हमारे पास प्रूव हो जाए तो उसको हम लास्ट पे लिखते हैं। यहाँ पे हम लिखेंगे corresponding sides of congruent triangles। इसका क्या मतलब है? करस्पॉन्डिंग का मतलब होता है मतनाजरा। मतनाजरा का मतलब है कि आमने सामने वाले, कि आमने सामने वाले जो इसकी साइड्स हैं ट्राइंगल्स, दो ट्राइंगल्स, ट्राइंगल्स क्या हैं, कंग्रुएंट है, आपस में सेम है, एक जैसी है, उसकी हर चीज़ एंगल साइड्स हर चीज़ आपस में इक्वल है। तो हम लिख देंगे corresponding sides of congruent, congruent triangles, कि ये साइड्स हैं दो ऐसी ट्राइंगल्स की जो कि आपस में बिल्कुल कंग्रुएंट हैं।